अनपचा भोजन मल के रूप में शरीर से बाहर निकल जाता है। ये अपशिष्ट पदार्थ गुर्दा से बाहर निकलते हैं। विषैले अपशिष्ट पदार्थ जैसे कि यूरिया या अमोनिया मूत्र के रूप में मूत्राशय से गुर्दे द्वारा बाहर निकाल दिए जाते हैं। शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का बाहर निकलना एक अनैच्छिक कार्य होता है और इसे रोगी नियंत्रित नहीं कर सकता। कुछ रोग स्थिति में रोगी को यह पता नहीं चलता कि उसके शरीर से मलमूत्र बाहर निकल आया है। मलों का बाहर निकलना मलोत्सर्जन और मूत्र का बाहर निकलना मूत्र त्याग कहलाता है। रोगी को जब मलमूत्र त्यागने की आवश्यकता महसूस होती है, वो टॉयलेट में इसे संपन्न करता है। ऐसे रोगी जो चल फिर सकते हैं, वो इच्छा ज़ाहिर कर सकते हैं और आपकी मदद से उन्हें टॉयलेट ले जाया जा सकता है। हालाँकि कई स्थितियों में जहाँ रोगी चलने फिरने में असमर्थ नहीं होता, वहाँ आपको बेड पर ही मलमूत्र त्यागने में रोगी की मदद करनी होगी। यदि रोगी के शरीर का मलमूत्र जमा होता जाए और उसे समय समय पर साफ़ न किया जाए तो इससे रोगी और उसके आसपास के लोगों को कई प्रकार के संक्रमण हो सकते हैं। आप न केवल रोगी को सुरक्षित रूप से मलत्याग करने में मदद करेंगे, बल्कि इस बात का भी ध्यान रखेंगे कि आसपास का स्थान स्वच्छ रहे। मलमूत्र त्याग के लिए इस्तेमाल में आने वाले उपकरण। ऐसे रोगी जो अच्छी स्थिति में रहते हैं, टॉयलेट जाने की इच्छा ज़ाहिर कर सकते हैं और वह अपनी शौच आवश्यकता खुद से पूरी करते हैं। हालाँकि कई रोगी को टॉयलेट जाने के लिए मदद की ज़रूरत होती है। ऐसे रोगी को अपने बेड तक ही सीमित रहते हैं। उनके मलमूत्र त्याग के लिए कई प्रकार के उपकरणों का इस्तेमाल किया जाता है। इस्तेमाल होने वाले कुछ उपकरण इस प्रकार हैं। ऐसे रोगी जो आसानी से बेड पर से उठ नहीं सकते हैं, पर शौच करने या मूत्र त्याग की अपनी इच्छा बता सकते हैं, उनके लिए बेड पैन का इस्तेमाल किया जाता है। बेड पैन को रोगी के नीचे लगाया जाता है, जो उसमें मल त्याग या मूत्र त्याग कर सकते हैं। यूरिनल। यूरिनल भी बहुत कुछ बेड पैन की तरह ही होता है, पर यह केवल पुरुषों के इस्तेमाल के लिए होता है। यूरिनल इस प्रकार में बना होता है कि बेड पर सहजता से केवल पुरुष इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
डायपर्स का इस्तेमाल ऐसे रोगियों के लिए किया जाता है जो बेड से नहीं उठ पाते और मलमूत्र त्याग की इच्छा ज़ाहिर नहीं कर पाते या उस पर नियंत्रण नहीं रख पाते। ये नली जैसा उपकरण होता है जिसे सीधा मूत्राशय में घुसा दिया जाता है और मूत्र को सीधा मूत्राशय से बाहर निकाल दिया जाता है। रोगी की स्थिति के आधार पर डॉक्टर सही उपकरण के इस्तेमाल की सलाह देते हैं। रोगी की रोग स्थिति के आधार पर आपको इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरण के बारे में अवश्य जानकारी होनी चाहिए। इस्तेमाल के लिए बेड पैन रखना। किसी व्यक्ति को बेड पैन से मदद करने के लिए आपको निम्नांकित चीज़ों को उसकी आसान पहुँच में रखनी चाहिए। एक बेड पैन, गर्म पानी वाला एक बेसिन, डिस्पोजेबल ग्लव्स और वॉश क्लॉथ। रोगी को बताएँ कि आप उसके लिए बेड पैन लगाने जा रहे हैं। इससे उसकी दुविधा या किसी प्रकार का भय समाप्त हो जाएगा। बेड के सिर को इतना नीचे ले जाएँ जो रोगी के लिए सहनीय हो। बेड को इतना फ्लैट करें ताकि रोगी को उसकी तरफ़ घूमने में आसानी हो। डिस्पोजेबल ग्लव्स पहन लें। रोगी को पूछ लें कि उसे किस तरफ़ घुमाना सही रहेगा। यदि बेड रेल्स मौजूद हों तो रोगी को पकड़ने को कहें ताकि वो घुमाए गए किनारे पर स्थिर रहे। रोगी के लिए पेपर कवर में डाला हुआ एक गर्म बेडपैन लाएँ, जो गर्म पानी से धोया और सुखाया हुआ हो। बेडपैन को रोगी के नितंब की ओर लगाएँ। इस बात का ध्यान रखें कि बेडपैन का मुड़ा हुआ किनारा नितंब के नीचे रहे। ये बेडपैन का वो हिस्सा है जो दूसरे के मुकाबले छोटे आकार का दिखता है। रोगी को पीछे खिसकने को कहें ताकि बेडपैन सही स्थिति में रहे। रोगी के पूरी तरह से पीछे खिसकने तक बेडपैन पर हाथ का सहारा दें।
व्यक्ति के सिर को थोड़ा ऊपर उठाएँ। बेड पर व्यक्ति के सिर को थोड़ा ऊपर उठाएँ, जिससे कि वह थोड़ी बैठने वाली स्थिति में आ जाए। इससे उसे मलत्याग में आसानी होगी। रोगी की निजता का ध्यान दें। इस बात का ध्यान दें कि शौच पूरा होने के बाद आपको बुलाने के लिए उसके पास लाइट बटन या अन्य अवस्था उपलब्ध हो। उसके संकेत का तुरंत जवाब दें। गर्म पानी का एक बेसिन लाएँ। इस्तेमाल हो जाने के बाद बेड पैन को हटा दें। सही तरह से बेड पैन हटाने का एक तरीका होता है। अगली स्क्रीन में हम इसके बारे में विस्तार में जानेंगे। इस्तेमाल के बाद बेड पैन को हटाना। यदि संभव हो तो बेड के सिर को नीचे झुकाकर उसे फ्लैट स्थिति में ले जाएँ। व्यक्ति को खिसकने को कहें ताकि आप बेड पैन हटा सकें। एक हाथ से बेड पैन पकड़ें और उसे व्यक्ति के नितंब के नीचे से सावधानीपूर्वक बाहर निकालें। बेड पैन को किसी कुर्सी पर रखें और बेड पैन पर एक तौलिया डाल दें। बेड पैन को कभी साइड टेबल या बेड टेबल पर न रखें। रोगी के नितंब को साफ़ करने के लिए वॉश क्लॉथ का इस्तेमाल करें। रोगी का शौच यदि गीला हो तो उसकी सही तरह से सफ़ाई के लिए वॉश क्लॉथ और तौलिए का इस्तेमाल करें। आवश्यकता पड़ने पर मलद्वार वाले हिस्से को साबुन और गर्म पानी से धोएँ। उसे अच्छी तरह से सुखा लें। अब रोगी की स्थिति को समायोजित कर लें। रोगी की स्थिति तथा कपड़े को ठीक कर लें। बेड को सही स्थिति में ले जाएँ। स्वच्छ हवा आने के लिए खिड़की खोल दें। मलमूत्र त्याग से कई प्रकार के संक्रमण पैदा हो सकते हैं। रोगी को उनकी शौच आवश्यकताओं में मदद करने के दौरान आपको स्वच्छता का ख्याल रखना चाहिए। बेडपैन के इस्तेमाल के समय बरती जाने वाली सावधानियाँ। बेडपैन धातु, कड़ी प्लास्टिक या कभी-कभी कांच का बना होता है।
रोगी के पुकार पर तुरंत प्रतिक्रिया दें। बेडपैन लगाने से पहले रोगी को विनम्रतापूर्वक उसकी प्रक्रिया समझा दें। रोगी को बेडपैन के इस्तेमाल में मदद करते समय हमेशा ग्लव्स पहनें। रोगी यदि मूत्र त्याग के दौरान दर्द की शिकायत करता है या यदि आप कोई गड़बड़ी देखते हैं, जैसे कि मूत्र या मल से खून निकलना, तो तुरंत इसकी सूचना नर्स या डॉक्टर को दें। बेडपैन हटा देने और उसकी सफ़ाई कर देने के बाद उसे गर्म साबुन पानी से भर दें। पैन को अच्छी तरह साफ़ करने के लिए टॉयलेट ब्रश का इस्तेमाल करें। बेड पैन को पानी से धोने के बाद तुरंत उसे साफ़ सुथरा बना दें।